जय हिंद साथियों, मैं नरदेश कुमार आपका Manish Academy में स्वागत करता हूँ। जुड़ेंगे सभी लोग आज की बेहतरीन क्लास में, जुड़ जाएंगे सभी लोग। गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद। जुड़ेंगे सभी लोग, नमस्कार, जय हिंद। और आज यूनिट नाइन वही पहली वाली चल रही है, ठीक है। यूनिट नाइन में आपके क्षेत्रफल के बारे में हम पहले पढ़ रहे थे, ठीक, ठीक है, जिसमें हमने ट्रायंगल के बारे में पढ़ चुके थे, यानी त्रिभुज के बारे में हम पढ़ चुके थे, ठीक है। तो क्षेत्रफल में हम त्रिभुज के बारे में पढ़ चुके थे, अभी क्षेत्रफल में ही चल रहा है, अभी आयतन तथा धारिता भी शेष है, ठीक है। तो क्षेत्रफल में हमने क्या पढ़ लिया था, ट्रायंगल के बारे में पढ़ लिया था, यानी त्रिभुज के बारे में हम पढ़ चुके थे। गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद सभी को। तो क्षेत्रफल में इसके बारे में हम पढ़ चुके थे। तो आज हम बात करेंगे, काहे की बात करेंगे, आपकी रेक्टेंगुलर यानी आयत और स्क्वायर यानी वर्ग की बात करेंगे, ठीक है। सभी लोग जुड़ जाएंगे, एक बार शेयर कर देंगे क्लास को, लाइक करते जाएंगे, फिर देखते हैं। तब तक एक क्वेश्चन का जवाब देंगे, ठीक है। वो त्रिभुज से रिलेटेड है। एक तब तक सब लोग जुड़ जाएंगे। एक समबाहु त्रिभुज का, क्योंकि रिवीजन भी हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल चार सौ रूट थ्री वर्ग मीटर है, तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप बताइए। समबाहु त्रिभुज का परिमाप, इस क्वेश्चन का जवाब देंगे, फिर आगे हम शुरू करेंगे ताकि आपका रिवीजन हो जाए, क्योंकि त्रिभुज के बारे में उस दिन पढ़ चुके थे, आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान तो आ जाए कि क्या क्या हम पढ़ चुके थे, सबका एकदम यही एक दो मिनट तीन मिनट में आप रिवीजन कर लें, ठीक है। रिवीजन बहुत ज़रूरी है। तो इसका आंसर देंगे, यदि आपको सूत्र याद होगा तो, तो कर लेंगे, और यदि आप भूल चुके होंगे तो नहीं कर पाएंगे। करेंगे, जल्दी से आंसर देंगे इसका।
तो देखेंगे क्या आंसर आएगा इसका। तो आपको पता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का स्क्वायर करना रहता है, ठीक है, जो आपको भुजा दी गई है उसका स्क्वायर करना रहता है। इसके बाद आपको क्षेत्रफल तो दिया गया है, ठीक है, हमें क्षेत्रफल दिया गया है, लेकिन आपको समबाहु त्रिभुज का परिमाप भी पता होना चाहिए। परिमाप क्या होता है, तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप जो होता है वो कुछ नहीं, हमेशा परिमाप निकालने के लिए उसकी हम तीनों भुजाओं को ऐड कर देते हैं, तो तीन गुणे क्या हो जाएगा, भुजा हो जाता है, ठीक। तो डायरेक्ट हम जल्दी से आपको आंसर बताएंगे। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल चार सौ रूट थ्री बराबर रूट तीन, यहाँ से आपको भुजा पता चल जाएगी। जब भुजा पता चल जाएगी तो आप परिमाप निकाल सकते हैं, भुजा का स्क्वायर। तो देख लेंगे रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा, चार का गुणा कराएंगे, चार चौको सोलह और ये दो जीरो बराबर हो जाएगा भुजा का स्क्वायर। तो ये काहे का व-, जब इसका रूट हटाएंगे तो भुजा बराबर क्या आ जाएगा, चालीस बराबर भुजा, क्योंकि हम इसका स्क्वायर हटाएंगे तो इक्कीस, ये सोलह सौ किसका वर्गमूल हो जाएगा, चालीस का हो जाएगा, क्योंकि चालीस का जब वर्ग करते हैं सोलह सौ आता है, ठीक है। तो सोलह सौ किसका वर्गमूल हो जाएगा, चालीस का हो जाएगा, भुजा बराबर चालीस आ गई, परिमाप क्या हो जाएगा, परिमाप सीधा तीन गुणे चालीस करेंगे और ये चालीस आया होगा तो काहे में, जब मीटर में दिया चालीस मीटर भुजा रहेगी, ठीक है, मीटर आप लिख सकते हैं एक सौ बीस मीटर, ठीक है। जिनका एक सौ बीस मीटर आ रहा परिमाप उनका सही है, क्योंकि परिमाप पता है सूत्र तीन गुणे भुजा होता है समबाहु त्रिभुज का परिमाप, जिनको नहीं पता है, ठीक है, क्या होता है, तीन गुणे भुजा परिमाप समबाहु त्रिभुज का, समझ गए होंगे इसमें। तो आपको रिवीजन कर लिया करें, ठीक है, आप नोट कर लिया करें तो आपका रिवीजन हो जाएगा, नोट नहीं करते इसलिए आपका रिवीजन नहीं हो पाता है।
अब हम बात करेंगे आयत की, ठीक है। आयत क्या होता है? जिसकी आमने और सामने की भुजाएँ समान हो, ठीक है, बोल सकते हैं ऐसा चतुर्भुज, ठीक है, जिसकी आमने सामने की भुजाएँ समान होती हैं, ठीक है। ये वाली भुजा इसके समान है और ये भुजा इसके समान है, नाम दे सकते ए बी सी और डी, ठीक है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजाएँ समान हो तथा प्रत्येक कोण नब्बे अंश का हो, ठीक है। आमने सामने की भुजाएँ क्या हो, हमेशा समान होनी चाहिए। तो आयत में समझ लेंगे, लिखना चाहें आप लिख सकते हैं, परिभाषा तो आपसे नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। कह सकते हैं जिसकी आमने सामने की भुजाएँ समान होती, ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने और सामने की भुजाएँ समान हो, ऐसे बने चतुर्भुज को हम आयत बोल देते हैं, ठीक है। तो आयत का क्षेत्रफल डायरेक्ट सूत्र देख लेंगे। आयत का क्षेत्रफल हमेशा चित्र से याद रखा करें, क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। आयत का सभी को पता होगा लगभग, आयत का परिमाप क्या होता है, कोई ऐसा ना हो जिसको सूत्र के बारे में पता ना हो। दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। आयत का विकर्ण के बारे में सभी को पता होगा क्या होता है। विकर्ण क्या होते हैं, डायगोनल, यहाँ से ऐसे कट करते हैं, ठीक है। ये आपके क्या हो जाते हैं, विकर्ण हो जाते हैं। आयत का विकर्ण क्या हो जाएगा, का विकर्ण बराबर लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, ठीक, ये हो जाता है लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। इसमें तो इसमें सूत्र में देख लिया आयत किसे कहते हैं, ऐसा ऐसा चतुर्भुज जिसके आमने के सामने के चतुर्भुज चार भुजाएं हैं, ऐसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाएं बिल्कुल समान हो समान होती हैं, ठीक है। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। ऐसे बने चतुर्भुज को हम आयत बोल देते हैं। आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। आयत का परिमाप दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। आयत का विकर्ण की बात करें तो लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर अंडर रूट, ठीक, अंडर रूट के अंदर लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, ये आपके इसमें हो जाते हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड आप क्या करेंगे, सवाल कर लेंगे जैसे पूछे जाते हैं, ठीक है। और जो इनके बाहर पथ दिया जाता है उसके बारे में भी पूछा जाता है, ऐसे सवाल आने की चांस रहते हैं, तो आज हम देख लें, ठीक है। इसके बाद फिर वर्ग में देख लेंगे और आयत और वर्ग आज का यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा आपका। इसका जवाब देंगे।
लिखा है, एक आयत का क्षेत्रफल 48 वर्ग सेंटीमीटर है। यदि आयत की लंबाई 8 सेंटीमीटर है तो चौड़ाई ज्ञात कीजिए। ठीक, एक रेक्टेंगल दिया गया है जिसका क्षेत्रफल आपको 48 वर्ग सेंटीमीटर दिया गया है। आयत की एक लंबाई भी आपको दी गई है और चौड़ाई आपसे पूछी गई है। तो आपको पता है आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, अभी हम लिखा चुके हैं। आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है सूत्र, तो उसको लिखेंगे, सॉल्व करेंगे जल्दी से कॉपी पेन में और जवाब देंगे। तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, बिल्कुल सिंपल है, इससे भी क्या सरल हो सकता है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। आप हमें क्या क्या पता है, लंबाई पता है हमें आठ सेंटीमीटर है और हमें आयत का क्षेत्रफल पता है अड़तालीस वर्ग, जो हमें पता है उसके नीचे उसका मान रखेंगे। आयत का क्षेत्रफल कितना दिया है, अड़तालीस दिया गया है, ठीक, हमको जो प्राप्त है बराबर का साइन लगा लिया। हमको लंबाई दी गई आठ सेंटीमीटर, लंबाई की जगह आठ सेंटीमीटर और चौड़ाई हमें नहीं पता, चाहे चौड़ाई लिख दें चाहे एक्स मान लें, ठीक है, चाहे हम चौड़ाई लिख दें चाहे क्या करें हम एक्स मान लें। लिख दिया हमने चौड़ाई। अब हम क्या करेंगे, गुणा में है तो ये जब हम पक्षांतर करेंगे तो अड़तालीस बटे आठ बराबर चौड़ाई, ठीक है, क्योंकि ये गुणाम है, चौड़ाई के गुणाम है। जब हम इस आठ का पक्षांतर करेंगे तो गुणाम है आकर के भाग में हो जाएगा, आठ एकम आठ, आठ छः अड़तालीस, चौड़ाई बराबर आपको प्राप्त हो जाएगा छः सेंटीमीटर, क्योंकि आपको ये आठ सेंटीमीटर में दी गई थी लंबाई, तो चौड़ाई भी आपकी सेंटीमीटर में होगी, ठीक है। इस आठ का पक्षांतर किया, बराबर के इधर आया, भाग में चला गया, क्योंकि गुणा में था, पक्षांतर करने पर वह भाग में हो जाता है और जो भाग में होता है पक्षांतर करने के बाद वो गुणा में चला जाता है, ठीक है। तो छः सेंटीमीटर जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही है। इस सूत्र को याद होना काफ़ी ज़रूरी है, इस प्रकार से पूछा जा सकता है, ठीक। लंबाई गुणे चौड़ाई ना दे करके वो आपको क्षेत्रफल दे देगा, ठीक, आयत का क्षेत्रफल दे देगा और इसके बाद आपसे पूछ लेगा एक चौड़ाई या लंबाई के बारे में पूछ सकता है। तो इस प्रकार से हम इसको कर देते हैं। सभी लोगों का आंसर आ गया। जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया क्लास को लाइक कर देंगे, ठीक है, और कोऑपरेट करेंगे, समझेंगे, ठीक है। आपको आता है तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में ना कहें।
बताएंगे इसका आंसर। एक आयत का क्षेत्रफल 5.4 मीटर स्क्वायर है, उसकी चौड़ाई 1.5 मीटर है, परिमाप ज्ञात कीजिए। अब की बार उसने क्या किया, आपसे परिमाप के बारे में पूछ लिया। देखिएगा परिमाप के बारे में आपका सूत्र पता है क्या होता है। परिमाप बराबर सूत्र आपका होता है दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई। आयत का जब परिमाप निकालना होता है तो दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, ठीक है। लेकिन आपको चौड़ाई दी गई है, लंबाई के बारे में नहीं पता। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, लंबाई ज्ञात करेंगे, इसके बाद आप परिमाप निकाल पाएंगे, क्योंकि लंबाई नहीं पता तब तक आप परिमाप नहीं निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले लंबाई निकालेंगे, ठीक है। उसने लंबाई के बारे में कहा नहीं, लेकिन आपको निकालना पड़ेगा क्योंकि परिमाप ज्ञात करना है। इस प्रकार से सवाल पूछ देते हैं, ठीक है। तो देखेंगे ध्यान से, कोई भी फालतू का कमेंट नहीं करेगा, हाय हुल्ला ना मचाएं, ठीक है। बताएं जल्दी से कैसे करें, कॉपी पेन में करेंगे जल्दी से। वही सूत्र लगाना, आयत का क्षेत्रफल बराबर, माना लंबाई एक्स मान लीजिए पहले से ही, ठीक है। माना लंबाई एक्स है, आयत का क्षेत्रफल बराबर, जिनको नहीं पता वो देख लेंगे, जिनको आता है वो अपने मन से करेंगे। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। देखा आपने, आयत का क्षेत्रफल 5.4 आपको दिएगा, five four, five point four point लगा, ठीक है। यहाँ पर भी दिख रहा होगा आपको पॉइंट लगा है। लंबाई मैंने एक्स मान ली, चौड़ाई आपको देगी 1.5, ठीक है। हम इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो आ जाएगा चौवन बटे वन पॉइंट फाइव बराबर एक्स, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, हल करेंगे, तो कैसे काटेंगे आप चाहे देखो पॉइंट को डायरेक्ट चाहे काट सकते हैं, ठीक है, पॉइंट पॉइंट से पॉइंट काट सकते हैं, और नहीं तो आप क्या करें ऊपर नीचे दस से गुणा करा लें तो चौवन बटे पंद्रह हो जाएगा, नहीं तो पॉइंट से पॉइंट काट दिए चौवन बटे पंद्रह बचेगा। अब ऊपर देंगे पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस बचेगा कितना, नौ बचेगा, और पंद्रह छिक्का नब्बे पॉइंट लगाएंगे, पंद्रह छिक्का नब्बे भाग नहीं जाएगा, पॉइंट लगाएंगे नब्बे हो जाएगा वहाँ, ठीक है। पंद्रह थ्री पॉइंट सिक्स एक्स बराबर आपको प्राप्त हो जाएगा, एक्स बराबर थ्री पॉइंट सिक्स, और क्या चल रहा है इसमें मीटर चल रहा है, तो लंबाई आपको थ्री पॉइंट सिक्स ये प्राप्त हो गई, ठीक है। पंद्रह से काटा, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन बार जाएगा, पॉइंट से पॉइंट मैंने काट दिया, ठीक है, दशमलव से दशमलव कट जाएगा, क्योंकि एक अंक बाद दशमलव, एक अंक बाद, चाहे दस से ऊपर नीचे गुणा कराएंगे बात एक ही रहेगी, ठीक है। तो थ्री पॉइंट सिक्स आएगा, तो एक्स और थ्री पॉइंट सिक्स मीटर आ गया।
अब पूछ रहा आपसे परिमाप, तो परिमाप बराबर क्या होता है? परिमाप बराबर आपको पता है दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई। काहे का परिमाप? आयत का परिमाप, ठीक है, ये ध्यान रखें, रेक्टेंगल का परिमाप दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। तो दो गुणे दो गुणे की जगह लंबाई कितनी आपको प्राप्त हो गई, three point six, three point six plus चौड़ाई आपको वन पॉइंट फाइव देगी, वन पॉइंट फाइव, इसको जोड़ेंगे तो दो गुणे छः पाँच ग्यारह एक और तीन एक चार एक पाँच, एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे। देखेंगे दो एकम दो और पाँच दूनी दस और एक अंक बाद दशमलव मीटर, दस पॉइंट टू मीटर आपका आंसर इसमें आएगा। ठीक है, कितना आएगा? Ten point two metre is the correct answer इसका हो जाएगा आपका। ठीक है, क्योंकि आपको पता है सबसे देखो इसमें आपको आयत का क्षेत्रफल दिया गया था और चौड़ाई दी गई, लंबाई आपको नहीं पता पता थी, लेकिन आपसे परिमाप पूछा गया। परिमाप में, परिमाप के लिए आपको पता है, आपको लंबाई भी पता होनी चाहिए, चौड़ाई भी पता होनी चाहिए, लेकिन आपको लंबाई नहीं पता थी तो आपने क्या किया, आयत का क्षेत्रफल बराबर सूत्र आपको पता था, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, ये वाला आपको सूत्र पता था। इस सूत्र से हमने देखो क्षेत्रफल दिया गया तो क्षेत्रफल पता था, चौड़ाई पता थी, तो यहाँ से हमने लंबाई को ज्ञात कर लिया। लंबाई कितनी आई, एक्स वाई थ्री पॉइंट सिक्स मीटर आई। ठीक है, इसका पक्षांतर किया तो एक्स गुणे में था, पक्षांतर किया भाग में आ गए फाइव पॉइंट फोर बटे वन पॉइंट फाइव, इसको सॉल्व किया कितना आया थ्री पॉइंट सिक्स, बार में कट जाएगा तो एक्स वाई थ्री पॉइंट सिक्स। परिमाप बराबर सूत्र होता दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, दो गुणे लंबाई आपको थ्री पॉइंट सिक्स और चौड़ाई वन पॉइंट फाइव थी, और जोड़ा इसको कितना है फाइव पॉइंट वन आया, तो दो से इसमें गुणा करा दिए टेन पॉइंट टू मीटर आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से आपसे पूछा जाता है, तो आपको नोट करना है और समझना है। यहाँ पर सूत्र का डायरेक्ट आप लंबाई बराबर भी लिख सकते थे। लंबाई बराबर क्या हो जाता है, ये क्षेत्रफल है, आयत का क्षेत्रफल बटे चौड़ाई हो जाती, ठीक है, ये भी हो जाता आपका डायरेक्ट। तो बात एक ही, चाहे पक्षांतर करके लिख लें चाहे ऐसे डायरेक्ट लिख लें। ठीक है, आयत का क्षेत्रफल होगा। ठीक है, जब आयत चल रहा है उसमें आयत नहीं लिखा, ठीक है, आयत का क्षेत्रफल होगा, पर यहाँ पर ही बराबर का साइन लगा, समझ गए होंगे। आगे देखेंगे इसके बाद फिर, ये बिल्कुल सिंपल है लेकिन समझने हैं, जब तक बेसिक नहीं आएगा तब तक आप नहीं पकड़ पाएंगे। देखेंगे इस क्वेश्चन को, दिख रहा है आपको, दिख रहा है कि नहीं? कह रहा आयत का विकर्ण, ठीक है, ये विकर्ण और क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि लंबाई बारह सेंटीमीटर, ध्यान से सुन लीजिए यदि नहीं दिख रहा है, लंबाई आपको बारह सेंटीमीटर दी गई है, आपसे विकर्ण और क्षेत्रफल पूछा है और चौड़ाई आपको पाँच सेंटीमीटर दी गई, ठीक है, चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर और लंबाई बारह सेंटीमीटर दी गई है, आपसे विकर्ण तथा क्षेत्रफल पूछा गया है। तो बताएंगे जल्दी से। इसके लिए आपको मानसिक रूप से सौ रुपये ठीक है, करके बताएंगे, बिल्कुल सिंपल सा है इसलिए दे रहे हैं। ठीक है, अभी तक दो सवाल किए उनसे ये सरल ही है। ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट सीधा सूत्र पर आधारित है। ठीक है, इससे सरल क्या हो सकता है आपको लगता है? तो देखें आंसर इसका जल्दी से, चाहे पहले विकर्ण निकाल लीजिए चाहे आप क्षेत्रफल, विकर्ण क्षेत्रफल विकर्ण तथा क्षेत्रफल दोनों पूछेंगे, दो में से कोई एक निकाल लीजिएगा आप। तो देखें विकर्ण की बात करें, यदि हम पहले विकर्ण की बात कर लें, बात एक ही है, ठीक है, विकर्ण बराबर आयत का विकर्ण, ठीक है, ये लिख लेना, आयत का क्यों आयत चल रहा है, आयत का विकर्ण बराबर क्या होता है अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर कर दीजिएगा। अब देखो स्क्वायर यदि आपको नहीं पता तो ये आपकी समस्या है, ठीक है, हम थोड़ा ना याद करेंगे, आपको याद करना पड़ेगा। तो लंबाई का स्क्वायर करना, लंबाई आपको कितनी बारह दी गई, बारह का स्क्वायर कितना होता है आपको, हम क्या कुछ स्क्वायर लिखा दें क्या, देख लीजिए, नोट कर लीजिएगा बिना बेवजह लिखवाए ना। ग्यारह का एक सौ इक्कीस, बारह का एक सौ चौवालीस, तेरह का वर्ग, वर्ग लगाते जाए पता नहीं चले क्या लिख रहे हैं, ठीक है, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे, सात सात में लिखे, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस, इधर लग जाएगा लिख जाएगा, सोलह का क्या होता है, सोलह गुणे सोलह दो सौ छप्पन, सत्रह का स्क्वायर कितना हो जाएगा दो सौ नवासी, अठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस, अठारह गुणे अठारह तीन सौ चौबीस, उन्नीस का वर्ग कितना हो जाएगा तीन सौ इकसठ, और बीस को सभी को पता होगा, ठीक है, तो ये उन्नीस तक लिख दिए आपके, ग्यारह सौ उन्नीस। तो लंबाई का स्क्वायर, लंबाई बारह दी, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस होता है, तो लिख लेंगे डायरेक्ट एक सौ चौवालीस प्लस चौड़ाई आपको लिखते जाएं, आपको लिख दें लंबाई आपको बारह देगी तो बारह का स्क्वायर प्लस चौड़ाई कितनी दी पाँच, पाँच का स्क्वायर कर दें, तो देखेंगे कि क्या हो जाएगा, अंडर रूट, ये रूट लगा है, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, ठीक है, और पाँच का स्क्वायर सभी को पता होगा पच्चीस होता है, जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पाँच चार नौ, चौदह दो सोलह, एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर किसका वर्गमूल है, देखा एक सौ उनहत्तर किसका वर्गमूल हो जाएगा तेरह का हो जाएगा, ठीक है, तो कितना विकर्ण बराबर क्या हो जाएगा, इसके बराबर क्या लिख सकते हैं तेरह, और ये काहे में चल रहा था सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर में, ठीक है, तो विकर्ण आयत का विकर्ण क्या होगा तेरह सेंटीमीटर, ठीक है।
विकर्ण क्या आएगा तेरह सेंटीमीटर, जिनका आंसर आ रहा है उनका सही है, ठीक है। लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर करना, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, एक सौ चौवालीस एक सौ पच्चीस कितना हुआ, अंडर रूट एक सौ उनहत्तर, रूट तो बाहर लगा है पहले से, ठीक। तो एक सौ उनहत्तर किसका वर्गमूल हो जाएगा, तेरह का, यदि आपको याद है वर्ग और वर्गमूल तो वो वर्ग याद कर लिए, वर्गमूल आपको तुरंत पता चल जाएगा किसका होगा, ठीक है, तेरह का वर्गमूल हो जाएगा। और क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल सभी को पता होगा, क्षेत्रफल में क्या करना है, कुछ नहीं करना, सीधा गुणा कराना था। आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, ठीक है, एल गुणे बी लिख दिया, तो बराबर करें, लंबाई कितनी है बारह गुणे पाँच करेंगे, बारह पंचे साठ सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल सरल क्वेश्चन था, एक सौ उनहत्तर यानी अंडर रूट एक सौ उनहत्तर था, तहाँ पर क्या हो जाएगा तेरह सेंटीमीटर हो जाएगा, विकर्ण आपका तेरह सेंटीमीटर आएगा और क्षेत्रफल आपका साठ सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। कोई दिक्कत समझने में दिक्कत तो कोई नहीं होगी, ठीक है। नहीं दिख रहा था नीचे क्या, ओके, साठ सेंटीमीटर स्क्वायर आ रहा है तो सब समझ जाएंगे, ठीक है, सिंपल था, ठीक है। आगे देखेंगे अब वो, वो जैसे आयत का जो पथ हथ करके दे देते हैं उन वाले क्वेश्चनों को और देख लेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखेंगे, इस प्रकार का क्वेश्चन जरूर आता है, इस बार भी आया था, ठीक है। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे दो बार, पूछा क्या दिया, पूछा क्या गया है और दिया क्या गया है, ये ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है और क्या क्या इसमें आपको दिया गया है। सबसे पहले तो आपको यही जानना रहता है, ठीक है। जिनको आता है यानी पहले से कर लेते हैं वो करेंगे, ठीक है। इसकी शॉर्ट ट्रिक भी बता देंगे ताकि कंपटीशन वाले एग्जाम में आप चंद सेकंडों में कर सकें, यानी दस सेकंड में हो जाए। पहले कॉपी की तरह करेंगे, कैसे करेंगे देखिए, फालतू का कमेंट ना करें, ठीक है, बातें कतई ना करें, कोई फ़ायदा नहीं इससे। क्या दिया गया देखो ध्यान से, क्वेश्चन को ध्यान से देखो। एक आयताकार पार्क है जिसकी लंबाई कितनी 45 मीटर है और चौड़ाई 30 मीटर है और 30 मीटर चौड़ा है। पार्क के बाहर 2.5 मीटर का चौड़ा पथ बनाया गया है, पथ का क्षेत्रफल पूछा गया। तो देख लीजिए, देखिए कोई आयत है ऐसे मान लीजिए, बना दे रहे चित्र, ठीक है, ये मान लीजिए का इधर से, ठीक है, ये है जिसकी लंबाई मान लीजिए ए, ए नाम दे दो इसको, ठीक है, बी, सी और डी, ठीक है, जिसकी लंबाई आपको ध्यान से देख लेंगे पहले धीमे से, 45 मीटर, ये तो लंबाई हुई बड़ी वाली भुजा, और चौड़ाई दे रहा है 30 मीटर, ठीक, इसको अंदर लिख ले 30 मीटर और ये 45 मीटर। फिर इसके बाद का पार्क के बाहर 2.5 मीटर चौड़ा पथ बनाया गया। अभी तो पार्क हो गया, अब पार्क के बाहर बनाया गया, तो पार्क के जब बाहर बनाया गया कितनी ली चौड़ाई उसने, 2.5 मीटर, 2.5 मीटर यानी इसने चौड़ाई ली, ठीक है, इतनी है। और इसने क्योंकि चारों ओर बनाएगी तो चारों ओर ऐसी होगी, ठीक है, इस प्रकार से तो हो जाएगा, ठीक है। ये कितनी है इसके बीच की चौड़ाई, 2.5 मीटर है, ये चारों ओर है, इतनी सेम रहेगी चारों तरफ, ठीक है। ये यहाँ पर भी इनके बीच की दूरी या फिर 2.5 मीटर रहेगी, ठीक है। तो जो बाहर का ये घिरा हुआ क्षेत्र है, ये इसने क्या किया, ये यहाँ पर ये रास्ता डाल दिया, देख लेंगे पहले ध्यान से, ये इसने रास्ता डाल दिया, ठीक है, बन गया चित्र। अब आपका चित्र तो बन गया, और इसके जो नाम है वो दे दीजिए आप पी क्यू आर और एस, ठीक है। अंदर वाले के नाम ए बी सी डी थे पहले जो था पैंतालीस गुणे तीस का, ठीक है, और बाहर जो हो गया अभी 2.5 मीटर चौड़ा रास्ता बनाया है, ठीक है, तो इनके बीच की चौड़ाई 2.5 मीटर होगी। आपको कुछ नहीं करना है, पहले आप क्या करेंगे, क्योंकि सबसे पहले आप क्या कर लेंगे, जब क्षेत्रफल निकालना है बाहर वाले पथ का, तो पहले आप करेंगे क्या आएगा, पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल P Q R S minus कर देंगे क्षेत्रफल, आयत तो बने हैं, ठीक है, आयत का क्षेत्रफल निकाल के क्षेत्रफल का आएगा A comma B comma C comma D, ठीक है, इसका क्षेत्रफल निकाल करके आप माइनस कर देंगे। तो पहले सबसे पहले देख लेंगे पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल। आपने देखेंगे इनके बीच की चौड़ाई यह हो गई है 2.5 मीटर दी गई, तो यह वाली जो लंबाई है यहाँ पर 2.5 मीटर हो जाएगी, कितनी हो जाएगी 2.5 मीटर, और इधर भी तो ये 2.5 मीटर बढ़ जाएगी, कितनी बढ़ जाएगी 2.5 मीटर, तो 2.5 मीटर इधर बढ़ेगी, 2.5 मीटर इधर बढ़ेगी, तो या तो 45 तो यहाँ तक है, 45 यहाँ तक है, ठीक है, और 2.5 मीटर उधर बढ़ी, 2.5 मीटर इधर, तो कुल कितनी बढ़ जाएगी। तो यदि हम लंबाई की बात कर लें, क्षेत्रफल पी क्यू आर एस का निकालने से पहले क्षेत्रफल पी क्यू आर एस का, ठीक है, तो लंबाई कितनी हो जाएगी यहाँ पर एल की बात कर लें यदि, लंबाई और कितनी हो जाएगी, पैंतालीस प्लस टू पॉइंट फाइव मीटर जोड़नी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि दोनों तरफ ये बढ़ी है तो लंबाई कितनी हो जाएगी, ढाई, मतलब ढाई ढाई पाँच, पैंतालीस पाँच कितना हो जाएगा, पचास मीटर हो जाएगा ये। और हम चौड़ाई की बात करें विड्थ, तो चौड़ाई आप देखेंगे ये तीस थी, यहाँ तक क्या है, ये तीस है यहाँ तक, ये लंबाई कितनी है, तीस है, ठीक है। और ये इतनी बढ़ेगी, टू पॉइंट फाइव मीटर इधर बढ़ी और टू पॉइंट फाइव मीटर इधर, ठीक है, ये पूरी लाइन हो जाएगी सीधी सीधी टू पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। तो यहाँ तीस है तो तीस तो पहले थी, फिर दोनों तरफ टू पॉइंट फाइव मीटर इधर बढ़ी, टू पॉइंट फाइव इधर बढ़ा दी, टू पॉइंट फाइव मीटर ये वाली, ठीक है, प्लस टू पॉइंट फाइव मीटर, ध्यान से समझेगा समझ में आ जाएगा। तो ये पाँच हो जाएगी, ढाई ढाई पाँच और तीन पैंतीस, तब क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो क्षेत्रफल बराबर आयताकार क्षेत्रफल पार्क का इसी में चला पी क्यू आर एस में, ये ध्यान रखना, पहले पी क्यू आर एस का निकाल लें क्षेत्रफल, लंबाई गुणे चौड़ाई, क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई कितनी दी गई है, पचास गुणे पैंतीस, करेंगे पचास गुणे पैंतीस, जीरो की जीरो हो जाएगी, पचम पच्चीस की पाँच हासिल लगी दो, और पाँच है पंद्रह दो सत्रह सौ पचास मीटर स्क्वायर। ये काहे की लंबाई आपको प्राप्त हुई, पी क्यू आर एस, यानी इस वाले की, यहाँ से ये, ठीक है, ये इतनी पूरे की प्राप्त हुई, ठीक है, बाहर वाले के आपको प्राप्त हुई है, ठीक है, कितनी, सत्रह सौ पचास मीटर स्क्वायर, क्योंकि आपने देखा ये पैंतालीस मीटर तो ये अंदर वाली दी गई, आपको ये चित्र में दिख रहा हो, पैंतालीस मीटर तो अंदर दी गई थी पहले, लेकिन फिर उसने क्या किया, टू पॉइंट फाइव मीटर बाहर, बाहर की तरफ उसने रास्ता बनाया, ठीक है, तो टू पॉइंट फाइव मीटर रास्ता बनाया है बाहर, तो इसमें देखो यहाँ पर भी ये रास्ता इतना दूरी बढ़ जाएगी इधर और इधर ये वाली बी के बाद वाली, तो टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव जुड़ जाएगी, ये पैंतालीस तो लंबाई है, लेकिन इसमें छोर इधर भी इतनी लंबाई बढ़ी टू पॉइंट फाइव, अब इधर भी जो छायांकित भाग तो कितनी हो गई, पचास मीटर हो गई। इधर इसी प्रकार से तीस थी तो टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट दोनों तरफ बढ़ी तो कितनी पैंतीस मीटर हो गई, ठीक है। पैंतीस मीटर होने पर इसका क्षेत्रफल निकालिए, पी क्यू आर एस का सत्रह सौ पचास आ गया। अब हम क्षेत्रफल ए बी सी का, ए बी सी डी का क्षेत्रफल तो बिल्कुल सिंपल है, ए बी सी डी जो आयताकार है, ठीक है, आयत का साइन बना दीजिएगा, आयत का साइन ऐसे बना दे, ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, तो लंबाई कितनी है ए बी सी डी वाले में, ए, ए यहाँ पर बना, ये लिखा था ए, ठीक है, दिख नहीं रहा होगा तो ए यहाँ पर बना था ये ए, और ये बी था, और ये सी और ये डी, ठीक है। इसका निकालेंगे तो इसकी लंबाई कितनी है यहाँ तक सी तक, ए बी से बी की पैंतालीस है, ए गुणे बी कितनी है पैंतालीस है जो पहले दी गई थी, पहले तो आपने ए बी सी डी में बनाया था, पैंतालीस गुणे कितनी थी तीस थी पहले, तो देख लेंगे एक जीरो की जीरो, तीन पच्चीस पंद्रह की पाँच, ठीक है, तीन चौके बारह, एक तेरह, तेरह सौ पचास मीटर स्क्वायर। बस कुछ नहीं करना, इसमें घटाना था तो P Q R S minus इस वाले को लिख देंगे सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ पचास, आप इसके नीचे लाइन लिख लेना, ठीक है, हम यहीं पर डायरेक्ट आंसर रखे थे, तेरह सत्रह सौ पचास में से तेरह सौ पचास घटा देंगे, सत्रह में से तेरह सौ पचास, पचास से पचास चला जाएगा, अब तेरह चार सत्रह, यानी कितना बचेगा चार सौ मीटर स्क्वायर, ठीक है, कितना हो जाएगा चार सौ मीटर स्क्वायर आपका शेष बचेगा, क्योंकि सत्रह सौ पचास का है का है क्षेत्रफल पी क्यू आर एस का, तो पी क्यू आर एस का सत्रह सौ पचास मीटर ये दिया गया था, ठीक है, यहाँ पर ये, और ये आपका ए बी सी डी जो था उसके बारे में दिया गया था, ठीक है। देखें एक बार आपको अभी हम और समझा देंगे ताकि आपको समझ में आ जाए। गजब हो गया, नीचे दिख नहीं रहा कि मैंने बोला था, आपने सुन तो लिया होगा ध्यान से। अभी हम आपको समझा रहे हैं, ध्यान से समझेंगे क्या क्या किया, ध्यान से देखेंगे जिन, जिनको समझ में नहीं आया कमेंट ऑफ करके। आपने सबसे पहले सवाल पढ़ा कि एक आयत आयतकार पार्क है जिसकी लंबाई 45 मीटर लंबा है और 30 मीटर चौड़ा है। पार्क के बाहर 2.5 मीटर चौड़ा पथ बनाया गया है, पथ का क्षेत्रफल पूछा गया। तो हमेशा जब भी पथ का क्षेत्रफल निकालना हो तो कुछ नहीं करना, जो बाहर का जो बाहर रास्ता जब बनाते हैं तो बाहर वाला जो क्षेत्रफल हो जाता है, क्योंकि बड़ी लाइन हो जाएगी बाहर बनाएंगे तो उसको कुछ नाम दे सकते हैं। मैंने पी क्यू आर एस नाम दिया था, तो P Q R S minus क्षेत्रफल जो पहले आपका प्राप्त हुआ ए बी सी डी, जो पहले क्षेत्रफल इसके द्वारा पैंतालीस गुणे तीस के द्वारा प्राप्त होगा उसका क्षेत्रफल माइनस कर देंगे। इसको चित्र चित्र एक बार और चाहे तो हम बना दें, नहीं तो समझना चाहे समझ लो। पहले आपको ये 45 मीटर वाला ये हमने ए बी सी डी वाला बना लिया, कौन वाला बनाया, ए बी सी डी, ये पह-, पहले 45 था, ठीक है, ए बी सी डी ये 45 गुणे तीस वाला था, ठीक है, 45 मीटर लंबा 30 मीटर चौड़ा ये आयत था, आयताकार पार्क था। उसने बाद में क्या किया, बाहर 2.5 मीटर क्या किया, बाहर जो बाहर ये है 2.5 मीटर एक रास्ता बना दिया, ठीक है, 2.5 मीटर ये बाहर इतना चौड़ा, 2.5 मीटर चौड़ा बाहर रास्ता चारों तरफ बनाएगा पार्क के, ठीक है, 2.5 मीटर 2.5 चारों तरफ चौड़ाई ले ली, ठीक है। तो ये बाहर रास्ता जब बनाया तो इसके बाद जो बाहर वाला आपको आयत प्राप्त हुआ वो P Q R R S प्राप्त हो गया, ठीक है, ठीक है, हमें प्राप्त हो गया पी क्यू आर एस। इसके बाद क्या किया, जब हमने पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल निकाला, यहाँ पर देखेंगे क्षेत्रफल पी क्यू आर एस का, तब लंबाई कोमा लगा दिया, तब लंबाई क्या हो जाएगी, 45 तो लंबाई पहले है, 45 तो पहले लंबाई दी गई, लेकिन आपने देखा जब ये 2.5 मीटर हमने चौड़ा किया रास्ता, तो यह वाली जो दूरी यहाँ से यह वाली इतनी, ये और ये, ये ये, ये दूरी 2.5 मीटर हो गई, कितनी थी 2.5 मीटर ये वाली दूरी, और ये 45 पहले से है, और फिर इधर भी 2.5 मीटर दूरी बढ़ाई, 2.5 मीटर इधर भी दूरी बढ़ाई और इधर भी, तो लंबाई कितनी हुई 45, तो लंबाई पहले थी 2.5 मीटर इधर वाली और 2.5 मीटर उधर वाली, तो टोटल कितनी हो गई 50 मीटर हो गई टोटल, ठीक है। जब हम चौड़ाई की बात करें तो 30 मीटर तो आपको चौड़ाई ये दी गई थी 30 मीटर, लेकिन 2.5 मीटर ये बढ़ी और two point two point five metre इधर बढ़ाई, तो 30 में दोनों जोड़ देंगे 2.5 2.5 यानी 5 बढ़ जाएगा 30, और ये ढाई ढाई है तो कितना हो गया 35 हो गया, 2.5 2.5 कितना 5 हो जाएगा, 30 प्लस 5 कितना 35 मीटर हो गया। तो तब पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल कितना हो गया, तब पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल कितना हो गया पचास गुणे पैंतीस, तो सत्रह सौ पचास मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है, मीटर नहीं, ठीक है। अब देखा आयताकार क्षेत्र क्षेत्रफल ये हो गया, काहे का हो गया जो पी क्यू आर एस था, ठीक है। हम बात करें यदि ए बी सी डी वाले क्षेत्रफल की तो क्या हो जाएगा, ए बी सी डी वाले क्षेत्रफल की बात करेंगे तो पैंतालीस गुणे तीस सीधा कर लेंगे, पी क्यू, क्योंकि ए बी सी डी वाले में क्या करना पैंतालीस गुणे तीस सीधा करना, ए बी सी और डी, ठीक, क्यों चलो बाहर जाओ, ठीक है। तो पैंतालीस गुणे तीस किया तेरह सौ पचास हो गया, और P Q R S minus तेरह सौ पचास कर दिया, चार सौ मीटर स्क्वायर ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। क्योंकि बड़े वाले में से छोटा वाला क्षेत्रफल घटाती है, तो समझ गए होंगे। तो क्या करें, ए बी सी डी वाले जो अंदर है उसका निकाल लेंगे, और नहीं तो देख लीजिएगा डायरेक्ट, जैसे आपको कुछ नहीं करना, डायरेक्ट सीधा सूत्र होता है टू एक्स बराबर, ठीक है, टू एक्स बराबर L plus B plus two X. ये कब के लिए, जब बाहर रास्ता हो, जब रास्ता बाहर हो, ठीक है, तब के लिए क्या करेगा, रास्ते का क्षेत्रफल प्राप्त होगा, रास्ते का क्षेत्रफल, ठीक है, रास्ते का क्षेत्रफल जहाँ पर x क्या है, x चौड़ाई पथ की है, x बराबर पथ की चौड़ाई, ये शॉर्ट ट्रिक में देख लीजिए, ठीक है। X बराबर क्या है यहाँ पर, पथ की चौड़ाई है। सूत्र तब क्या होता है, जब बाहर पथ दिया गया हो, ठीक है, जहाँ पर x पथ की चौड़ाई है तो सूत्र होता है टू एक्स लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस टू एक्स, ठीक है, ये यहाँ पर इतना जोड़ देते हैं, ठीक है। और यदि आप रखना चाहें आप तो डायरेक्ट बताओ तो हम सिखा दें, नीचे दिख रहा होगा तो डायरेक्ट सूत्र में मान रख के देखेंगे, इतना ही आंसर आएगा, 400 मीटर स्क्वायर आपको प्राप्त हो जाएगा। आप यदि रखना चाहें इसमें मान टू एक्स L plus B plus two X, ठीक है। जब बाहर रास्ता बनाया गया हो तब के लिए है रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए। और जहाँ पर एक्स ये लिखा है ये पथ की चौड़ाई है, यहाँ पर आप पथ की चौड़ाई देखेंगे 2.5 मीटर दी गई, आप मान रखना चाहें तो रख सकते हैं। दो गुणे एक्स क्या पथ की चौड़ाई, पथ की चौड़ाई कितनी है 2.5 लिख दी 2.5। फिर लंबाई कितनी है 45 है और चौड़ाई कितनी है 30 है, प्लस करना है, प्लस लगाना दो गुणे एक्स का क्या है 2.5। अब देख लेंगे तो देखा चालीस तीस सत्तर पाँच पचहत्तर और ढाई दूनी पाँच, पचहत्तर और पाँच अस्सी, अस्सी गुणे ये ढाई दूनी पाँच, अस्सी गुणे पाँच करेंगे कितना आएगा चार सौ मीटर स्क्वायर आ जाएगा। ऐसे भी उतना ही आंसर आएगा, ठीक है। इसको चाहे अभी तो मैं, ठीक है, आप इसको सॉल्व मान रख के करेंगे इतना ही आएगा चार सौ मीटर स्क्वायर। तो इसके लिए डायरेक्ट आप सूत्र लिख सकते हैं, ठीक है, चार सौ ही आएगा, चार सौ मीटर स्क्वायर, चार सौ मीटर स्क्वायर लिखा है, ठीक, नीचे अस्सी गुणे पाँच, इसमें आप मान रखेंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो डायरेक्ट भी आप यदि शॉर्ट ट्रिक रखना चाहें तो इसमें लिख सकते हैं टू एक्स लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस टू एक्स, जब ये ध्यान रखना जब रास्ता बाहर हो और एक्स बराबर क्या है पथ की चौड़ाई, ये शॉर्ट ट्रिक में हो जाएगा, ये पूरा इसमें हो जाएगा, ठीक है। मैं आशा करता हूँ समझ गए होंगे, यदि नहीं समझ पाए हैं तो बाद में बताएंगे, और वीडियो को बैक करके भी आप देख सकते हैं, ठीक है। प्रयास करेंगे आप पहले इसका जवाब देंगे। एक आयताकार पार्क नब्बे मीटर लंबा है तथा पचहत्तर मीटर चौड़ा है, इसके बाहर पाँच मीटर चौड़ा पथ बनाया गया है, पथ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। आप वैसे करके देख लेंगे, हम चाहें तो आपको डायरेक्ट आंसर बताएं, चाहे आप कमेंट बॉक्स में बता दें, समझा दें इस क्वेश्चन को भी। चलो हम आपका क्या करें, फिगर बना दें, ठीक है, तब आप समझ लेना। नब्बे मीटर है एक, ठीक है, लंबाई है नब्बे मीटर, नब्बे मीटर लंबाई है, चौड़ाई कितनी है पचहत्तर मीटर है, ठीक है, पचहत्तर मीटर चौड़ाई है। इसके बाहर अंदर इसको लिखें ताकि, क्योंकि बाहर तो बनाने पड़ेगा रास्ता, फिर दिक्कत होगी। पचहत्तर मीटर ये चौड़ाई, नब्बे मीटर लंबा है, पचहत्तर मीटर चौड़ा है, इसको हम नाम दे दें, अंदर से लिख दें ए है और बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। इसके बाहर कितना पाँच मीटर चौड़ा, चौड़ाई कितनी होनी चाहिए पाँच मीटर, ठीक, ऐसी पाँच मीटर चौड़ाई ये लेनी, ठीक है, ये वाली सब।
चित्र वैसा बन गया, कहीं छोटा कहीं कम दूरी, ठीक है। ये पाँच मीटर है इनके बीच की चौड़ाई, ठीक है, कितनी है, पाँच मीटर इनके बीच की चौड़ाई है बाहर। तो देखना लंबाई में ये वाली जुड़ जाएगी इधर, ठीक है, ये भी तो है पाँच, ये भी तो रहेगी इतनी पाँच मीटर ये भी रहेगी, ठीक है, ये चौड़ाई। तो नब्बे में पाँच इधर जुड़ेगी, पाँच इधर, सौ हो जाएगी चौड़ाई, ठीक है। जब पी क्यू आर एस वाली की निकालेंगे, पी क्यू क्यू आर और एस की जब निकालेंगे तो इसमें नब्बे में पाँच इधर पाँच इधर, यानी सौ हो जाएगी चौड़ाई में, दस जुड़ जाएगा पचासी हो जाएगी चौड़ाई, ठीक है, क्योंकि पाँच मीटर इधर पाँच मीटर इधर जब देखें पाँच मीटर इधर, तो ये वाली लाइन है, ये डॉट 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 करके ये देखो पाँच मीटर ये है और डॉट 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 ये पाँच मीटर बढ़ जाएगी। इधर चौड़ाई में भी ये डॉट डॉट पाँच बढ़ेगी और डॉट डॉट पाँच ये, तो डॉट डॉट वाली या और या वाली पूरी, यहाँ क्योंकि पी क्यू आर एस ले रहे हैं, आयत पी क्यू आर एस, तो जब पूरे ले रहे हैं तो यहाँ से यहाँ से पाँच ये और पाँच ये और नब्बे दस सौ हो जाएगी, ठीक है। और जब इसकी बात करेंगे हम चौड़ाई के रही, तो चौड़ाई में पाँच मीटर है, तो ये डॉट डॉट वाली ये लाइन लेंगे, पचहत्तर तो ये है, लेकिन पाँच मीटर ये वाली और पाँच मीटर ये ऊपर वाली, ठीक है, पचहत्तर पाँच पाँच अस्सी हो जाएगी। तो पहले पी क्यू आर एस का आयत निकाल लेंगे, फिर ये अंदर वाले का तो बिल्कुल सिंपल है, ए बी सी डी का आयत का क्षेत्रफल, ठीक है। तो पी क्यू आर एस बड़े में से छोटा वाला घटा देंगे, आंसर आ जाएगा। आंसर की यदि बात करें तो हम डायरेक्ट वही सूत्र लगा दें, ट्रिक वाली शॉर्ट ट्रिक वाला, टू एक्स, आंसर आपको बता दें, आप चेक करके कर लेना, ठीक है। एल प्लस बी क्योंकि बाहर है तो टू एक्स रहता है, ठीक है। जब बाहर के लिए रास्ता जब बाहर हो, रास्ता बाहर हो यानी पथ बाहर हो, ठीक है, तब के लिए जहाँ एक्स क्या है, जहाँ एक्स पथ की चौड़ाई है, ठीक, पथ की चौड़ाई। और जब अंदर की बात करें तब अंदर के लिए भी इसमें लिख दो सूत्र टू एक्स एल प्लस, ये सूत्र आपको डायरेक्ट लगाना नहीं है, ठीक है, यहाँ पर माइनस हो जाए, जब अंदर की बात करें तो माइनस टू एक्स हो जाता है, ठीक है। जिनको लिखना है लिखना चाहें आप लिख सकते हैं, आपके कंपटीशन एग्जाम में काफ़ी सहायता करेगा, ठीक है, जिनकी भी है वो सहायता इसमें इस प्रकार से कितने भी क्वेश्चन क्यों ना हो, ठीक है। तो बस इसमें दो गुणे एक्स के पाँच है, प्लस लंबाई कितनी है नब्बे थी और चौड़ाई कितनी थी पचहत्तर थी, प्लस टू गुणे एक्स करेंगे, लिख दें तो देख लेंगे नब्बे और दो पंचे दस, नब्बे और दस सौ और ये पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर होगी, ठीक है, एक सौ पचहत्तर और बाहर में दो पंचे दस है, करेंगे कितना हो जाएगा सत्रह सौ पचास मीटर स्क्वायर आएगा, आप करके भी देख लेंगे, ठीक है, इतना ही आएगा। तो रास्ता बाहर वाले पथ का क्षेत्रफल कितना आएगा, पथ का क्षेत्रफल ये देख, देख लेना, आप करेंगे सॉल्व, ठीक है। इसके बाद हम आंसर देंगे इतना आ रहा है कि नहीं, ये ट्रिक लग रही है इसमें कि नहीं लग रही, ये जरूर देखना है, ठीक है। आप चेक करके देखना कि ट्रिक लग रही है कि नहीं लग रही, ये चेक जरूर करना, क्योंकि हमने तो डायरेक्ट कर दिया है, लेकिन इसके माध्यम से पी क्यू आर एस का पहले आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर ए बी सी डी का, बड़े में पी क्यू आर एस में से छोटे वाले यानी ए बी सी डी का क्षेत्रफल हम घटा देंगे, ठीक है। वैसे करेंगे, देखेंगे आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है, बताएंगे बाद में कमेंट बॉक्स के माध्यम बाद में बताएंगे कि दोनों से सेम आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ तक आप समझ गए होंगे, ठीक है। और एक क्वेश्चन क्या दे दें आपको होमवर्क के लिए, अभी लास्ट में दे देंगे, ठीक है, आयत के लिए एक लास्ट में क्वेश्चन आपको हम दे देंगे उसमें। हम तब तक बात कर लें, अब स्क्वायर की बात कर लें, ठीक है, वर्ग की बात कर लें। तो वर्ग में क्या क्या पढ़ना है, वर्ग तो पता है, जिसकी मतलब आमने सामने की भुजाएं, मतलब चारों भुजाएं आमने सामने की नहीं, इसमें चारों भुजाएं बिल्कुल बराबर हो, ठीक है, चारों भुजाएं क्या हो, बराबर हो, प्रत्येक कोण नब्बे अंश का हो, ठीक है, इसमें चारों भुजाएं बिल्कुल सेम हो, कोई छोटी बड़ी ना हो। आयत में क्या होता था, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती थी, लेकिन वर्ग में क्या होगा, आपकी चारों भुजाएं समान रहेगी, ठीक है। तो वर्ग में क्या, ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं क्या हो, चारों भुजाएं समान हो, ठीक है, वो वो आपका क्या हो जाएगा, स्क्वायर यानी वर्ग हो जाएगा, ठीक है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो और प्रत्येक कोण नब्बे अंश का हो, ऐसा बना चतुर्भुज आपका क्या कहलाता है, वर्ग कहलाता है, ठीक, बात नहीं करेंगे, क्या कहलाता है, वर्ग कहलाता है, जिसकी चारों भुजाएं समान हो। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, जिनको पता है बताएंगे। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, बराबर होता है भुजा का स्क्वायर, ठीक है, भुजा का, अरे भुजा का स्क्वायर करना रहता है। और यहाँ पर भुजा क्या होगी, ए ए भी होगी, ए ए भी, ए ए भी, सभी ए होगी, ठीक है, तभी इसलिए भुजा का स्क्वायर हो जाता है। वर्ग का परिमाप क्या होता है, परिमाप आप सभी को पता, किसी का भी परिमाप ज्ञात करना हो उसकी जितनी भुजाएं उसके साथ गुणा करा दें, चार गुणे भुजा, चार भुजाएं हैं, चार गुणे भुजा हो जाएगा। वर्ग का विकर्ण क्या हो जाएगा, वर्ग का विकर्ण, विकर्ण पता है, डायगोनल, वर्ग का विकर्ण बराबर क्या हो जाता है, विकर्ण देखेंगे ये, इसमें दोनों विकर्ण की लंबाई क्या होती है, समान होती है, ठीक है, विकर्ण ये होता है, तो विकर्ण, वर्ग का विकर्ण क्या होता है, भुजा रूट दो, ठीक है, भुजा रूट दो, यानी यहाँ पर विकर्ण यदि ए ए भुजा है तो ए रूट दो हो जाएगा विकर्ण, ठीक है। इतनी जानकारी इसमें आपको सूत्र के बारे में होनी चाहिए। और एक वर्ग का क्षेत्रफल वो वाला वर्ग का क्षेत्रफल इसके बराबर भी लिख दें, विकर्ण का स्क्वायर बराबर विकर्ण का स्क्वायर बटे दो, ये भी क्षेत्रफल में होता है, ठीक, इसी के आगे लिख दिया। एक तो होता भुजा का स्क्वायर, एक होता विकर्ण का होल स्क्वायर बटे दो, ठीक है। वर्ग का क्षेत्रफल में ये दो सूत्र होते हैं, एक तो होता भुजा का स्क्वायर, एक होता विकर्ण का स्क्वायर बटे दो, और वर्ग का विकर्ण भुजा रूट दो, वर्ग का परिमाप चार गुणे भुजा। इतने तो आप समझ गए हो, जिनको नोट करना है सूत्र को नोट कर लेंगे, फिर देखेंगे एक सवाल को, ठीक है, नोट कर लेंगे। वर्ग का विकर्ण क्या होता है, भुजा रूट दो, यानी ए रूट दो, यदि ए भुजा है ए मीटर लग सकते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को देख लेंगे, फालतू कमेंट ना करें, थोड़ी देर पढ़ लें, थोड़ी देर की और क्लास है, ठीक है। एक वर्ग का विकर्ण कितना है, दस रूट दो है, तो वर्ग की भुजा, परिमाप तथा क्षेत्रफल तीनों पूछे गए आपसे। वर्ग की भुजा भी पूछी, परिमाप तथा क्षेत्रफल। आपको अभी हम सूत्र लिखा है, इसीलिए तो सूत्र लिखा था। वर्ग का विकर्ण, आप, आपका अब तो ये थोड़ा पूछेगा आपसे कि भुजा, मतलब सीधा वर्ग की भुजा दे दे और क्षेत्रफल पूछ दे, इतना सरल तो नहीं पूछेगा, ठीक है, कुछ घुमा के पूछेगा। तो एक वर्ग का विकर्ण उसने दे दिया दस रूट दो है, तो वर्ग की भुजा बताइए, परिमाप तथा क्षेत्रफल बताइए, ये तीनों पूछे गए हैं। तो एक वर्ग का विकर्ण, तो वर्ग का विकर्ण क्या होता है, तो आपको पता है वर्ग का विकर्ण क्या होता है, भुजा रूट दो, इससे तुलना कर लेंगे, भुजा रूट दो होता है, इससे तुलना कर लेंगे भुजा रूट दो से। वर्ग का विकर्ण कितना दिया गया, दस रूट दो दिया गया, हम इससे तुलना करा देंगे, भुजा रूट दो, भुजा को भुजा लिखना है, चाहे आप एक्स मानना चाहे मान सकते हैं, भुजा बराबर एक्स लिख सकते हैं, जब भुजा बराबर एक्स ना चाहे तो कोई बात नहीं, हम भुजा बराबर भुजा लिखा, ठीक है। तो इस रूट दो से ये दो रूट से दो रूट कट जाएगा, तो दस बराबर, ठीक है, यहाँ पर विकर्ण क्या सेंटीमीटर या मीटर में होगा, ठीक है, मीटर, तो यहाँ पर दस मीटर आ जाएगी बराबर भुजा। तो भुजा आपको पता चली भुजा कितनी आ गई, दस मीटर। जब आपको भुजा पता चल जाए तो कुछ भी करना हो सब बता, क्षेत्रफल भी बता सकते हैं आप, परिमाप भी बता सकते, ठीक है। तो ये वर्ग का विकर्ण आ गया, तो भुजा आपकी कितनी आ गई, भुजा बराबर, पहला आंसर यही हो जाएगा भुजा बराबर। परिमाप क्या हो जाएगा, अब तो बिल्कुल सिंपल हो गया। परिमाप की बात करें, परिमाप होता है चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा करेंगे, चार गुणे भुजा कितनी है, दस है, कितनी हो जाएगी, चालीस मीटर। और हाँ बात करेंगे नंबर दो पर यह हो गया। बात करेंगे क्षेत्रफल की, यदि वर्ग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल क्या होगा, भुजा स्क्वायर होता है, तो भुजा का स्क्वायर कर देंगे, चाहे विकर्ण स्क्वायर बाई टू लगा दें, भुजा स्क्वायर करेंगे दस का वर्ग कर देंगे, दस का वर्ग कितना होता है, सौ होता है, सौ मीटर स्क्वायर आंसर आ जाएगा, ठीक है। चाहे विकर्ण का स्क्वायर, दस का स्क्वायर करके और रूट टू दो हो जाएगा, दो से दो कट जाएगा, सौ आएगा तब भी, ठीक है। तो ये तीनों आपके आंसर हो गए जो जो आपसे पूछे गए थे।
अब आप एक, आपको एक सवाल दे दें होमवर्क के लिए, ठीक, आयत आयत से, ताकि आप करके उसका आंसर बताएं, ठीक है। उसका जो शॉर्ट ट्रिक जिसमें यूज की थी उसका भी आंसर बताएंगे कि हम वैसे करेंगे, ठीक है, मेथड लगाएंगे तो कैसे करके आंसर कितना आएगा। इस वाले क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है, बिल्कुल सिंपल वैसे ही है, इसको मेथड से करेंगे, ठीक है, कर लेंगे, ठीक है। चाहे आप देखो, चाहे वर्ग के बारे में दे चाहे आयत के बारे में, वर्ग में भी ऐसा करके दे दे, ठीक है। वर्ग में तो एक ही भुजा होगी क्योंकि चारों भुजा समान होती, तो वर्ग में केवल एक भुजा आपको दी जाएगी और उसमें आयताकार पथ भी दिया जाएगा, ठीक है। तो उसका क्षेत्रफल, वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है उसको निकाल लेंगे, जो अगर बाहर रास्ता लगाएगा तो बाहर वाले वर्ग का बनेगा क्षेत्रफल निकाल लेंगे और जो अंदर वर्ग बनेगा उसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे। यदि वर्ग की बात करता है, यहाँ तो आपका आयत चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तो आयत चल रहा है, ठीक है। लेकिन यदि वर्ग में भी क्वेश्चन ऐसा है तो वर्ग में एक केवल एक भुजा दी जाएगी, एक बाहर वाला जब रास्ता बनाएंगे बाहर तो बाहर वाला एक वर्ग हो जाएगा, अंदर वर्ग हो जाता है। इसमें एक अंदर आयत हो जाता है, एक बाहर आयत, बाहर आयत का क्षेत्रफल निकाल लेते, अंदर का आयत का क्षेत्रफल निकाल लेते, ठीक है, और दोनों को अंतर मतलब घटा देते, आंसर आ जाता है, ठीक। तो इसका क्वेश्चन का आंसर आप शॉर्ट ट्रिक से भी और वैसे भी चेक करके आंसर आप बताएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका कमेंट बॉक्स में लास्ट में सभी लोग आंसर देंगे और बताएंगे आपको क्लास कैसी लगी है, ठीक है। यदि आपको क्लास कोई यदि सुझाव है सुझाव देंगे, ठीक है। जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया आप लाइक कर देंगे, ठीक है, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया। और नोट्स के लिए आपको नंबर है, व्हाट्सएप नंबर, संपर्क कर सकते हैं चौरानवे ग्यारह छियानवे इक्यानवे बीस, ठीक है, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। मिलेंगे अगले दिन। जय हिंद।